हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा और मेरी ओर से भी एक बार फिर आपको बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज हम आपके साथ जो चर्चा करने वाले हैं, जो बात करने वाले हैं, ये मुख्य तौर पे सूर्य देव जी को लेकर के हैं, जो हमारे सूर्य ग्रह हैं, उनके विषय में है ये चर्चा और उनके राशि परिवर्तन को लेकर के है ये चर्चा। लेकिन सूर्यदेव की तो बात हम आपसे करेंगे ही, और सभी बारह लगन राशि के जातकों पर इनके राशि परिवर्तन के उपरांत किस किस प्रकार के परिणामों की अधिक मिलने की संभावना रहेगी, इसके विषय में भी बताएंगे, आपसे बात करने वाले हैं। लेकिन आपको थोड़ा ब्रीफिंग सूर्यदेव के बारे में इस बार ये भी करना चाहते हैं। कहने को तो सूर्यदेव नौ ग्रहों के राजा माने जाते हैं, आप जानते हैं, लेकिन इस बार जो इनका राशि परिवर्तन है, राशि परिवर्तन अच्छे राशि में जा रहे हैं, अपनी परम उच्च राशि में जाएंगे, लेकिन वहां जाने के बाद ये पीड़ित अवस्था में आ जाएंगे सूर्यदेव स्वयं। तो जब ये पीड़ित अवस्था में होंगे तो ये स्थिति इनकी अपने लिए अच्छी नहीं होगी। और क्योंकि इनकी अपनी स्थिति बिगड़ जाएगी, अपनी स्थिति बहुत कमज़ोर हो जाएगी। क्यों पीड़ित मैंने शब्द कहा है, पीड़ित का मतलब तो यही होता है विक्टिमाइज, मतलब कि अगर कोई पीड़ित है, कष्ट में है, तकलीफ में है, वही स्थिति सूर्यदेव की रहेगी एक महीने। और इसी अप्रैल के महीने में इसी कारण सूर्य ग्रहण भी पड़ रहा है प्रिय साथियों, जो कि 20 अप्रैल को है। और वो जो सूर्य ग्रहण पड़ना है 20 अप्रैल को 2023 को, पहला सूर्य ग्रहण होगा इस वर्ष का। तो उसके विषय में हमने बात की है, अलग से वीडियो तैयार किया है सूर्य ग्रहण को लेके, और वो जो वीडियो है वो यूट्यूब पर पब्लिश हो चुका है, तो आप उसको देख करके भी सारी जानकारियाँ आप ले सकते हैं सूर्यदेव से संबंधित। अब क्योंकि जिन जातकों की कुंडली में सूर्यदेव की स्थिति अच्छी नहीं है, कमजोर है, उनके लिए तो और पीड़ादायक हो जाएंगे। यूं तो ये सभी बारह लगन राशि के जातकों को कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ इनके दुष्प्रभाव देखने में आएंगे किसी ना किसी रूप में। तो देखिए क्या है कि ये क्यों होगा ऐसा। आप कहेंगे कि ये तो उच्च राशि में बता रहे हैं गुरुजी, लेकिन ये फिर पीड़ित भी कह रहे हैं। जी हाँ, वो उच्च राशि में तो जाएंगे, लेकिन पीड़ित इसलिए होंगे क्योंकि वहाँ पर पहले से ही इनके परम शत्रु और महाक्रूर और महापापी ग्रह जिसका नाम है राहु, वो मौजूद हैं, इनके परम शत्रु हैं।
तो जब ये वहां पर जाएंगे तो ये दोष बनेगा बहुत बड़ा, ज्योतिषीय आधार पर काफ़ी बड़ा। और ये देखिए क्या होता है कि जब सूर्य राहु का संबंध बनता है तभी सूर्य ग्रहण भी पड़ता है। और सूर्य ग्रहण इतना तो आप में से बहुत हमारे जातक और बहुत दर्शक ये बात को जानते समझते होंगे कि भाई सूर्य ग्रहण हुआ या चंद्र ग्रहण हुआ, उसका वैज्ञानिक मत तो अलग है, साइंटिफिक तो उसकी सोच अलग है, लेकिन हम ज्योतिषीय आधार पर बात कर रहे हैं तो उसमें तो यही मान्यता है कि सूर्य या चंद्र ग्रहण जब भी पड़ता है तो वो तब पड़ता है कि जब सूर्य या चंद्रमा दोनों पीड़ित होते हैं राहु से और राहु के संपर्क में आते हैं तब। तो अब ये जो सूर्य हैं राहु के संपर्क में आ रहे हैं, उसी के कारण पितृदोष बनेगा, ग्रहण दोष बनेगा। तो किसी ना किसी रूप में सभी बारह लगन राशि के जातकों को इसका कुछ ना कुछ दुष्प्रभाव देखने को जरूर मिलेगा। लेकिन आपको निराश नहीं होना है, बस एक बात का ध्यान रखिएगा। <clears throat> यूँ तो हम रेमेडीज़ भी आपको बताएंगे, उपाय भी देंगे, एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा, वो इस बात का कि देखिए हम हमेशा इस बात को बोलते हैं जब भी सूर्यदेव को लेकर के हमारी कोई वीडियो बनती है कि ये सूर्यदेव जो हैं मान सम्मान, यश, ख्याति, पॉपुलैरिटी, नेम, फेम यही देते हैं। सूर्य ही इसके कारक हैं। आपकी समाज में, घर परिवार में कहीं भी अगर आपका मान सम्मान हो रहा है, इज्जत हो रही है, आपको इज्जत मिल रही है, तो वो सूर्यदेव उसके कारक हैं, सूर्यदेव के ही कारण मिलती है। अगर आपकी कुंडली में सूर्यदेव की स्थिति अच्छी है और जितनी ज़्यादा अच्छी होगी उतना ही व्यक्ति को अपने जीवन में मान सम्मान मिलता है। लेकिन यहाँ पर क्या है कि इस समय सूर्य की स्थिति बहुत कमज़ोर होने जा रही है, सूर्य पीड़ित अवस्था में होने जा रहे हैं और एक महीने रहेंगे ये पीड़ित अवस्था में। तो मैंने मैं बार बार इस बात को बोल रहा हूँ कि भाई किसी ना किसी रूप में ये बारह लगन राशि के जातकों को उसके दुष्प्रभाव देखने में आएंगे। तो आपको इस बात का ये मेरा आपसे विशेष अनुरोध है, आग्रह है कि चाहे आप किसी भी लगन राशि के जातक हैं, इस एक महीने तक जब तक सूर्य पीड़ित हैं, mesh rashi में है, तब तक आप अपनी ओर से इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा कि जाने अनजाने आपसे कोई ऐसा कार्य ना हो जाए या ऐसा कोई आपके द्वारा डिसीजन ना लिया जाए कि जिससे कि आपके मान सम्मान में कमी आए या आपको कहीं नीचा देखना पड़े या आपको कहीं शर्मिंदा होना पड़े। तो ऐसी चीज़ों से बचिएगा, क्योंकि सूर्य की स्थिति बहुत कमज़ोर है, ट्रांजिट में होने जा रही है। तो अब हम आपसे बताते हैं, ये तो हमने आपको सिर्फ जस्ट एक ये बताया था, इन्फॉर्म हमारी तरफ से इन्फॉर्मेशन ये थी सूर्यदेव को लेकर के कि भाई सूर्यदेव इस बार स्थिति उनकी अच्छी नहीं है, ट्रांजिट में। कब से नहीं है वो हम सारी डिटेल अब आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। तो साथियों, सूर्यदेव जो कि नौ ग्रहों के राजा मैंने जैसा कहा कि कहे जाते हैं, तथा ये पिता के प्रतीक भी माने जाते हैं। जी हाँ, और ब्रह्मांड की ये आत्मा कहे जाते हैं, पूरे ब्रह्मांड की। यश, प्रभाव, स्वास्थ्य, ऊर्जा, एनर्जी, पॉलिटिक्स, राजनीति, चिकित्सा, मेडिकल फील्ड, विज्ञान, टेक्नोलॉजी और गौरव, पराक्रम के देने वाले हैं सूर्यदेव। इन सब चीज़ों के देने वाले हैं। व्यक्ति के अंदर जो डिटर्मिनेशन होता है, आता है, रहता है, दृढ़ इच्छा कितना ज़्यादा है कितना कम है, ये भी सूर्यदेव ही इस शक्ति को देते हैं। जितने सूर्यदेव मजबूत होंगे आपके होरोस्कोप में, उतनी दृढ़ शक्ति, आपकी दृढ़ इच्छा शक्ति मजबूत होगी। तो साथियों, यही सूर्यदेव अब अपना राशि परिवर्तन करेंगे और दिनांक 14 अप्रैल सन 2023 दिन शुक्रवार होगा और तिथि होगी नवमी को दोपहर दो बजकर अट्ठावन मिनट पर अपनी मित्र राशि ये मीन से निकल करके अपनी उच्च राशि मेष में प्रवेश करेंगे 14 अप्रैल को 2023 को, तथा इस राशि में फिर ये 15 मई सन 2023 तक बने रहेंगे, पूरे एक महीना। इस राशि में इनका संबंध अपने परम शत्रु, जैसा मैंने कहा, और महाक्रूर और महापापी ग्रह राहु जैसे ग्रह के साथ बनेगा तथा अपने समग्रह बुध के साथ भी इनका संबंध बनेगा तथा 22 अप्रैल से अपने मित्र ग्रह बृहस्पति के साथ भी इनका संबंध बनेगा। तो वहां पर 22 तारीख से चतुर्ग्रही योग रहेगा mesh rashi में माह के अंत तक, इस पूरे अप्रैल में और आगे तक भी। तो 22 अप्रैल से इस राशि में, जैसा मैंने कहा कि चतुर्ग्रही योग भी बन जाएगा। अब ये चार ग्रहों का योग तो बन गया, लेकिन यहां पर राहु भी विराजमान है। तो क्योंकि राहु विराजमान है तो राहु तो सूर्यदेव जैसे ग्रह को, जो कि नौ ग्रहों के राजा माने जाते हैं, उन तक को पीड़ित कर देते हैं। ये भी उनसे पीड़ित हो जाते हैं राहु जैसे महापापी महाग्रह क्रूर ग्रह से। और जब शत्रुता होती है तो तो राहु और भी ज़्यादा वहाँ पर, या तो उनका कोई मित्र ग्रह होता तब तो अच्छा था, लेकिन अब ये सूर्यदेव जैसे ग्रह हैं। तो प्रिय साथियों, ये एक महीने रहेंगे इस राशि में, सूर्य और राहु से पीड़ित रहेंगे। और 20 तारीख को मैंने फिर कहा कि सूर्य ग्रहण भी है, उसका अलग से वीडियो पब्लिश हो चुका है पहले ही यूट्यूब पर, तो वहाँ से भी आप इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं सूर्य ग्रहण को लेकर के। वो वीडियो भी आप देख करके आपको काफ़ी कुछ जानकारी प्राप्त होंगी।
और क्या-क्या प्रिकॉशंस ली जानी चाहिए, क्या-क्या रेमेडीज़ आपको करनी है, क्या-क्या उपाय करने होते हैं, वो सब चीज़ें हमने उसमें डिस्कस की हैं थॉरोली। तो प्रिय साथियों, अब ये तो रही इनकी, हमने बताया कि ये तो राशि की बात रही, राशि परिवर्तन। अब जब ये mesh rashi में रहेंगे 14 अप्रैल से लेकर 15 मई तक का जो समय होगा, इस पूरे एक महीने, इसमें इनके नक्षत्र, जिस जिन नक्षत्रों में ये संचार करेंगे राशि के साथ साथ, वो भी शत्रु ग्रहों के ही नक्षत्र होंगे। यानी कि 14 अप्रैल से 24 अप्रैल तक तो ये अश्विनी नक्षत्र में ही रहेंगे, केतु के नक्षत्र में, और 1 मई से 10 मई तक रहेंगे भरणी नक्षत्र में, शुक्र के नक्षत्र में, वो भी इनके शत्रु ग्रह हैं। तो हर तरफ से इनकी स्थिति जो है वो कमजोर है, अच्छी नहीं है। और 11 मई से 22 मई तक ये फिर आएंगे अपने नक्षत्र में। तो 11 मई को आएंगे ये अपने स्वयं के नक्षत्र कृतिका में, लेकिन 15 मई को इनका राशि परिवर्तन हो ही जाएगा, फिर फिर तो कोई बात ही नहीं। तो कहने का भाव यही है कि जब तक ये mesh rashi में रहेंगे 14 अप्रैल से 15 मई तक, तब तक प्रिय साथियों ये आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर देखें, क्योंकि ये हर व्यक्ति के, प्रत्येक व्यक्ति के मान सम्मान से जुड़ी हुई चीज़ है। मामला सूर्य ग्रह का, सूर्यदेव का है, सूर्यदेव जैसे ग्रह का है। तो आइए आगे अब हम आपको बताने वाले हैं कि मेष से लेकर मीन तक आप सभी लगन राशि के जातकों को इस पूरे एक महीने 14 अप्रैल से 15 मई के बीच में किस किस प्रकार के प्रभाव देखने में आ सकते हैं या उनके आने की संभावना अधिक है। तो आइए जानते हैं। तो प्रिय साथियों, आइए सबसे पहले बात करेंगे आपसे जो मेष लगन राशि के जातक हैं, एरीज असेंडेंट बेस जो जातक हैं, आपके ऊपर सूर्यदेव के mesh rashi में जाने पर किस प्रकार के परिणाम उनके द्वारा देखने में आ सकते हैं। तो देखिए, सूर्यदेव जब mesh rashi में आ रहे हैं 14 अप्रैल से, जैसा मैंने आपको बताया है अभी चर्चा के आरंभ में, और 15 मई तक ये रहेंगे, तो आपके चार्ट में जो है मेष लगन राशि के जो जातक हैं ये पंचम भाव के लॉर्ड हैं, और पंचम भाव के यानी कि फिफ्थ हाउस के लॉर्ड होकर के लगन भाव में बैठेंगे। तो प्रिय साथियों, सबसे पहली मैं आपको बात बताना चाहूँगा कि छात्रों के लिए, जो स्टूडेंट्स हैं मेष लगन राशि के, उनके लिए ये समय बहुत एक तरीके से बहुत कठिन समय है, कठिन समय रहेगा। हो सकता है कि आपका ध्यान, आपका फोकस पढ़ाई में ना हो पूरा, या आपका दिल ना लगे पढ़ाई में, या किसी वजह से अगर आप पढ़ाई पढ़ते भी हैं, करते भी हैं, तो आपको अपनी इच्छा के अनुसार परिणामों की प्राप्ति ना हो पाना, इस तरीके के रिजल्ट्स आने की संभावना आपके स्टूडेंट्स के मामले में। और जो कार्यरत हैं कहीं पर भी जीविका अपनी चला रहे हैं, चाहे व्यवसाय कोई भी कर रहे हैं, व्यापार कर रहे हैं या रोजगार कर रहे हैं, उनको भी महत्वपूर्ण और बड़े डिसीजंस जल्दबाजी में बिल्कुल ना लें, सोच समझ करके लें। और ज़्यादा बेहतर तो ये होगा, यहाँ पर हमारा ये व्यक्तिगत आपको सुझाव है कि ज़्यादा बेहतर ये होगा कि जो आपके आसपास जो इंटेलेक्चुअल्स लोग हैं, बुद्धिजीवी या जो एक्सपर्ट्स हैं, उनसे सलाह मशवरा करके ही आप कोई भी बड़ा फैसला जरूर मतलब लें। अपने ये सोच करके कि मैं, कई बार ये होता है कि नहीं मैं बहुत सीनियर मोस्ट हूँ, मुझे अच्छा नहीं लगेगा कि इन लोगों के साथ मैं डिस्कस कर रहा हूँ या इनसे मतलब एक तरीके से एडवाइस ले रहा हूँ, या तो ऐसा लोगों की फीलिंग होती है। लेकिन भाई आपके द्वारा लिया गया डिसीजन, अगर आप अपने स्वयं अपने बेस पर डिसीजन लेंगे, उस डिसीजन का आपको नुकसान उठाना पड़ जाएगा और उस काफ़ी हद तक। तो इसीलिए जो हम आपको परामर्श दे रहे हैं, आप अगर इस पर विचार करके ऐसा करेंगे तो आपके ये हक में अच्छा रहेगा। डिसीजन अपने बेस पर ना लें, एक्सपर्ट्स से राय लेकर के या जो इंटेलेक्चुअल्स हैं उनसे बात करके तब कोई बड़ा डिसीजन आपको लेना चाहिए इस पूरे एक महीने के दौरान, 14 अप्रैल से 15 मई के बीच में। संतान की ओर से माता पिता को परिणामों की, अच्छे परिणामों की प्राप्ति होने में काफ़ी कमी रहेगी इस दौरान। जो भी संतान मेहनत करेगी या तो उसके अच्छे अनुकूल परिणाम प्राप्त नहीं होंगे, या आपके द्वारा मेहनत ही नहीं होगी, या आप उधर संतान जो अभी जिनकी इतनी उम्र नहीं है, थोड़ा सा कच्ची उम्र के बच्चे हैं, तो हो सकता है कि वो राह भटक जाएं। तो इस बात को माता पिता को देखना होगा कि कहीं बच्चा गलत राह पर तो नहीं जा रहा है। ये सब वो सूर्य के द्वारा मिलने वाले प्रभाव हैं, नेगेटिव इफेक्ट्स जो आपको मिल सकते हैं मेष लगन राशि के जातकों को। और देखिए, बुद्धि भी आपकी भ्रमित हो सकती है, मान सम्मान में कमी हो सकती है, इस बात का विशेष ध्यान रखिए। अंत में हम रेमेडीज देंगे आपको कि क्या रेमेडीज आपको करनी है। जब हम 12 लगन राशि के जातकों के विषय में बात कर चुके होंगे तब अंत में जाकर के हम रेमेडीज देंगे, आप वो रेमेडीज करिए। ये सभी के लिए बहुत आवश्यक है, सभी 12 लगन राशि के जातकों के लिए। आगे बात करेंगे वृषभ लगन राशि के जो जातक हैं, टॉरस असेंडेंट बेस जो जातक हैं। तो देखिए, आप वृषभ लगन राशि के जातकों के चार्ट में सूर्यदेव चतुर्थ भाव यानी फोर्थ हाउस के लॉर्ड होकर के और द्वादश भाव यानी ट्वेल्थ हाउस में जाकर के बैठेंगे अपनी परम उच्च राशि में, परम शत्रु राहु के साथ और अपने समग्रह बुध के साथ और मित्र ग्रह बृहस्पति के साथ 22 अप्रैल से उनका साथ बनेगा। तो इस प्रकार की ये ग्रहों की स्थिति रहेगी द्वादश भाव में।
तो देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि आपके जो शत्रु हैं या उनको हम विरोधी कहें या अपोनेंट्स कहें या कॉम्पिटिटर्स कहें, जो भी आप समझना चाहें, जिस जो भी आपको सूट करता हो वर्ड इसमें से, ये सभी आपके लिए तनाव का कारण बन सकते हैं। कॉम्पिटिटर कॉम्पिटिटर्स हैं, कॉम्पिटिटर्स की तरफ से आपको कंपटीशन अच्छा मिलेगा, ज़बरदस्त। जो अपोनेंट्स हैं वो आपका विरोध करेंगे, जो आपके एनिमीज़ हैं वो आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे, तो उनकी तरफ से आपको बहुत सावधान रहना है। यदि आप कोई लोन, कर्ज आदि लेने के लिए अपने प्रयास कर रहे हैं पहले से, उसमें भी सक्सेस ना मिलना इस ड्यूरेशन में 14 अप्रैल से 15 मई के बीच में। और इसके अतिरिक्त जो आपका स्वास्थ्य है वो भी प्रभावित होने की बहुत अधिक संभावना है। आपका हेल्थ, उसका ध्यान रखना होगा आपको। और सुख सुविधाओं में कमी, या कई बार होता है कि सुख सुविधाएं पहले ही कम है, लेकिन कई दफ़ा क्या होता है बहुत लोगों के जीवन में कि सुख सुविधाएं तो सब कुछ है, सब कुछ है अवेलेबल, लेकिन हालात कुछ ऐसे बन जाते हैं कि आप उन सुख सुविधाओं का भोग नहीं कर पाते। तो यहाँ पर भी कुछ इसी प्रकार के हालात दिख रहे हैं कि आप होते हुए भी उनका लाभ ना ले पाएँ। और खर्च की अधिक संभावना, खर्च तो आपके समझ के चलिए कि धन का व्यय तो काफ़ी मात्रा में होने वाला है, तो आप अपना बजट ना बिगाड़ बैठें। तो इसलिए आपके लिए ये बहुत आवश्यक है कि आप अपने खर्चों पर नियंत्रण जरूर करें और खर्चा इधर-उधर बिल्कुल ना करें, अन्यथा आप परेशान हो जाएंगे धन के अभाव के कारण। आगे बात करेंगे जो मिथुन लगन राशि के जातक हैं, जेमिनी असेंडेंट बेस्ड जो पर्सन्स हैं, आपके चार्ट में सूर्यदेव जो है वो थर्ड हाउस के लॉर्ड हैं, तृतीय भाव के, और ये एकादश भाव में आएंगे, इलेवेंथ हाउस में। और जब ये यहां पर आएंगे तो आपकी आय में कमी होगी। आपको लगेगा तो ऐसा, मान लीजिए कि आपकी कोई प्रमोशन हुई, अब प्रमोशन में आपकी जो सैलरी है या जो इनकम है उसमें इंक्रीजमेंट हो गया, आपको इंक्रीमेंट अच्छा मिला, सारा कुछ राइटिंग में भी मिल गया कि आपको आपकी सैलरी इतना इंक्रीज हो गया, इतना बढ़ गया, इतनी ये हुआ, सब कुछ। लेकिन कारण कोई ऐसा हुआ कि भाई लेटर तो मिल गया लेकिन अभी पैसे हाथ में नहीं आए। ये स्थिति रह सकती है इस एक महीने में। या धन के अभाव में कम, मतलब धन के आगमन में कमी, या कोई रुकावट, ये इस प्रकार की धन को लेकर के, इनकम को लेकर के आपकी आय में इस प्रकार की समस्या बनने की बहुत अधिक संभावना है। और छात्रों के लिए तो भाई बहुत कठिन समय होगा ये। छात्रों को अपनी पढ़ाई पर बहुत अधिक ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी और अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो रिजल्ट्स आपके एकदम डाउनवर्ड्स रहेंगे। और ये भी बहुत आवश्यक है कि आपका दिल, दिमाग पढ़ाई की ओर रहे, आप अपना पढ़ाई पर पूरी तरीके से फोकस करें, ये भी आवश्यक है। यहाँ पर ऐसे भी हालात बन सकते हैं कि आपका पढ़ाई से दिल हटेगा और जब पढ़ाई से दिल हटता है तो समझ लीजिए कि फिर रिजल्ट्स कैसे होंगे, ये तो अंडरस्टूड है, रिजल्ट्स तो फिर निगेटिव ही होंगे ना। तो इसलिए छात्रों को बहुत होशियार रहना, बहुत कॉशियस रहना है इस एक महीने में। छात्रों के लिए बहुत स्थिति कठिन है। और संतान जो है, माता पिता को, जो मिथुन लगन राशि के जातक हैं, उनकी जो संतान है, संतान की ओर से भी उनको परेशानियां, चिंता, टेंशन ये रह सकती है किसी ना किसी बात को लेकर के। और संतान इतना ही नहीं, संतान कोई गलत मार्ग पर ना चलना आरंभ कर दे, कोई गलत रास्ता ना पकड़ ले, गलत रास्ता अख्तियार ना कर ले। बच्चे कई बार भटक जाते हैं, तो यहाँ पर सूर्यदेव के कारण कुछ इस प्रकार के भी संकेत मिल रहे हैं। तो अपनी संतान पर भी अपना, आप माता पिता से हमारा ये कहना है कि अपनी संतान पर भी पूरा ध्यान रखिएगा। घर में कलह, कलेश, इन चीज़ों से बचिए। चीज़ों को, संतान को अच्छे ढंग से, अच्छी तरीके से जहाँ तक हो सके हैंडल करने की कोशिश करें अगर आपको ऐसा लगता है, लेकिन इसकी संभावना काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए हम कह रहे हैं। मतलब संतान की ओर से माता पिता को टेंशन और मित्रों की ओर से भी आपको सावधान रहना है। मित्रों पर पूरा विश्वास ना करें, ट्रस्ट ना करें, अन्यथा धोखा मिल सकता है। बड़े भाई बहनों की तरफ से भी समस्या बन सकती है। और देखिए, यहाँ पर मैं एक चीज़ और बता दूं, मैंने जैसा अभी छात्रों के लिए कहा, अगर आप छात्र लोग सब कुछ भुला करके अगर अपनी पढ़ाई पर फोकस करते हैं तो माह के उत्तरार्ध तक जो भी आप पढ़ेंगे उसमें आप रिजल्ट्स ला सकते हैं अपने अनुसार, लेकिन फोकस करना पड़ेगा, बहुत अधिक परिश्रम की आवश्यकता रहेगी। अब आगे बात करेंगे कर्क लगन राशि के जातकों के विषय में कि भाई आपके लिए सूर्यदेव के किस प्रकार के प्रभाव देखने में आएंगे जब ये अपनी उच्च राशि मेष में जाएंगे। तो देखिए, ये आपके चार्ट में धन भाव के लॉर्ड हैं, तिजोरी के आपकी, और ये बैठेंगे जाकर के आपके एक महीने 14 अप्रैल से लेके और 15 मई के बीच आपके करियर के घर में। प्रिय साथियों, अपने करियर को लेकर के बहुत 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 कंसर्न रहने की आपको आवश्यकता रहेगी, वरना कोई ना कोई या तो डिमोशन हो सकता है और कोई बड़ी बात नहीं, कोई बड़ी बात नहीं कि आपका कहीं ऐसी जगह पर ट्रांसफ़र हो जाए कि जहाँ पर आप जाकर के खुश ना हो या वो आपकी इच्छा के अनुरूप ना हो ट्रांसफ़र, या जहाँ पर आप कार्यरत हैं, डिज़र्व आप करते हैं पदोन्नति के लिए और वही प्रमोशन किसी दूसरे को मिल जाए या आपके जूनियर को मिल जाए। हालात आपके बहुत अगेंस्ट रहने वाले हैं कार्य क्षेत्र में। यही हालत अगर आप व्यापार करते हैं तो आपके व्यापार की भी होनी है। तो ये सूर्यदेव के कारण आपके मान सम्मान में कमी होगी और ये चीज़ आपको बहुत हद तक परेशान करेगी, इसका आपको अनुभव भी होगा। अब आप महसूस करेंगे उस समय पर 14 अप्रैल से 15 मई के बीच में कि आज जो हम ये बात आपके लिए कह रहे हैं, आपको ये बात उस समय याद आएंगी कि गुरुजी ने ऐसा बोला था। तो आपके कार्य क्षेत्र में आपके लिए कर्क लगन राशि के जातकों के लिए बहुत चैलेंजिंग सिचुएशन रहने वाली है। बहुत इसको टैक्टफुली हैंडल करने की आवश्यकता रहेगी, बहुत टैक्टफुली। और सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी बात कि आपको बहुत पेशेंस के साथ काम करना है। लंबा समय नहीं है, एक महीने का समय है, 14 अप्रैल से 15 मई। तो इसको बहुत ही शांति से निकालें आप। जो भी कुछ ऐसी चीज़ें आपके प्रतिकूल हो रही हैं, आप देख रहे हैं, समझ रहे हैं सब कुछ, लेकिन आप उनको शांति से देखते रहिए। ये समय बदलेगा और जब बदलेगा तो चीज़ें बदलेंगी। तो आप एक महीने पूरा शांत रहिए। रेमेडीज़ हम आपको देने जा रहे हैं प्रोग्राम के अंत में, देखते रहिए प्रोग्राम हमारा। और सुख सुविधाओं में भी कमी रहेगी साथियों। वाहन आदि की से भी चोट का डर है। वाहन से अगर वाहन चलाते हैं तो बहुत केयरफुली चलाएं। और यदि किसी मशीन वशीन से रिलेटेड कोई आपका काम है, टेक्निकल काम करते हैं आप, तो भी वहाँ पर भी बहुत सावधानी से करें। चोट लगने का, दुर्घटना घटने का खतरा रहे इस दौरान। तो आपको अपने कार्य क्षेत्र में तो बहुत बहुत संभल करके चलने की आवश्यकता है मेरे साथियों। और आगे बात करते हैं अब सिंह लगन राशि के जातकों के विषय में। यानी कि सिंह राशि के तो लॉर्ड स्वयं सूर्यदेव हैं, लगन भाव के स्वामी हैं और बैठेंगे ये आपके भाग्य भाव में। तो देखिए जब ये यहाँ पर आएंगे तो निश्चित रूप से भाग्य में कमी, भाग्य के सहयोग में कमी, और भाग्य के साथ साथ जो हायर एजुकेशन ले रहे हैं स्टूडेंट्स, उनके लिए भी बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। उनकी पढ़ाई में या तो दिक्कतें कुछ ज़्यादा आ जाएं, जिसके कारण वो अपनी पढ़ाई को सही तरीके से ना कंटिन्यू कर पाए, या फिर कोई कारण ऐसा बन जाए कि पढ़ाई उनकी कंटिन्यू ना हो पाए और उनके रिजल्ट्स इफेक्टेड हो जाएं। तो इस बात की संभावना बहुत अधिक है। तो कृपया इस बात पे आप ध्यान दीजिए जो स्टूडेंट्स हायर हायर स्टडीज़ कर रहे हैं। बाकी भाग्य में तो कमी है ही, और जब भाग्य में कमी होती है, जब देखिए सिंह राशि के लॉर्ड हैं सूर्य, आपके लगन भाव के स्वामी, और जब लग्नेश ही कमजोर स्थिति में आ जाएगा तो तो कुंडली तो सारी वीक हो गई, और जब कुंडली वीक हो गई तो समय वीक हो गया, जब समय कमज़ोर हो गया तो फिर कुछ भी अपने हिसाब से सही नहीं रहता है। आपके पराक्रम की कमी हो जाएगी, आप में ऊर्जा की एनर्जी लेवल आपका डाउन रहेगा, आलस्य कुछ ज़्यादा रहेगा, और कुछ घर के परिवार जो परिजन हैं उनके सहयोग में भी कमी का एहसास आपको होगा। जो यात्राएं आप करेंगे वो भी आपके लिए सुखद साबित नहीं होंगी। तो लेकिन एक महीने का समय है, रेमेडीज़ हम अंत में दे रहे हैं, देंगे, देने वाले हैं, उनको आप करें, निश्चित रूप से आपको उसका लाभ मिलने वाला है और आपको परेशान नहीं होना, निराश नहीं होना। लेकिन हाँ, जो चैलेंजिंग सिचुएशन बनने जा रही है 14 अप्रैल से 15 मई के बीच सूर्यदेव के कारण, उसको तो समझना होगा, देखना होगा कि कैसे उस सिचुएशन को हम तरीके से हैंडल कर सकते हैं, और मदद हम आपकी कर रहे हैं कि किस क्षेत्र में आपको किस प्रकार के परिणाम मिलने की संभावना है, निगेटिव रिजल्ट्स, तो वहाँ वहाँ आपको सावधान रहना है, सतर्क रहना है बस, और बहुत पेशेंटली चीज़ों को हैंडल करना है, टैक्टफुली वे में। आगे बात करते हैं कन्या लगन राशि के जो जातक हैं, विर्गो असेंडेंट बेस्ड जातक। आपके चार्ट में सूर्यदेव द्वादश भाव यानी ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड हैं और वो अष्टम भाव में बैठेंगे एट्थ हाउस में आकर के। प्रिय साथियों, जब ये एट्थ हाउस में आकर के बैठेंगे, निश्चित रूप से जो आपके परिजन हैं यानी फैमिली मेम्बर्स हैं, उनके साथ आपका तालमेल में कमी होगा, मतभेद बढ़ेंगे, उभरेंगे, वैचारिक मतभेद भी कुछ ना कुछ इश्यूज बनेंगे, काफ़ी कुछ टेंशन रह सकती है आपके और आपके परिजनों के बीच। और घर के जो बुजुर्ग हैं उनका प्यार तो आपको मिलना, आपको ऐसा तो लगेगा कि प्यार मिल रहा है, मिलना चाहिए, वो भी ये फील करेंगे कहीं ना कहीं, बावजूद इसके उनके प्यार में भी कमी फिर भी रहेगी, उनके आशीर्वाद में भी। और आपको अपनी सेहत का बहुत ध्यान रखना है, और जो आपके द्वारा जमा किया गया आपका पैसा है, पूंजी है, वो भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी कोई कारण ऐसा बन सकता है जिसकी वजह से वो धन आपका इधर उधर निकल सकता है। जो आपने अभी तक जोड़ा है या सेव किया है उसमें से काफ़ी मात्रा कह सकते हैं कि निकल सकती है।
तो और आपकी वाणी के कारण भी वाद विवाद पैदा हो सकते हैं लोगों के साथ। और मैं जैसा कि आरंभ में ही बोला हूं कि देखिए ये मान सम्मान के कारक हैं, यश और ख्याति के कारक हैं, तो अपनी जरा वाणी पर आप कृपया कंट्रोल रखें कन्या लगन राशि के जातक, कि किसी के साथ वाद विवाद ना हो। वाद विवाद होगा, झगड़ा झंझट होगा, उलझने बढ़ेंगी, आपके लिए टेंशन बढ़ेगी, आपके मान सम्मान में भी कमी आ सकती है, क्योंकि सूर्य की स्थिति बहुत वीक है। तो इन बातों का आपको रखना होगा ध्यान। और अचानक कोई प्रमोशन तो होगा, होने की उम्मीद तो है, लेकिन ये प्रमोशन आपके लिए ऐसा समझिएगा कि जैसे कि कोई कांटों का ताज। प्रमोशन हो सकता है, इसकी भी संभावना है, लेकिन वो प्रमोशन ऐसा होगा कि जैसे सर पे कोई कांटों का ताज रख दिया किसी ने। तो ऐसी कुछ चीज़ें आपके जीवन में रहेंगी 14 अप्रैल से 15 मई के बीच, जब तक सूर्य की स्थिति कमज़ोर है। अब आगे बात करेंगे तुला लगन राशि के जो जातक हैं, लिब्रा असेंडेंट बेस जो जातक हैं। आपके चार्ट में सूर्य देव जो हैं वो इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड हैं, इनकम के लॉर्ड हैं, लाभ के स्वामी हैं, और ये सप्तम हाउस में बैठेंगे। तो प्रिय साथियों, जब ये सप्तम हाउस में आकर के बैठेंगे तो निश्चित रूप से आपकी मैरिड लाइफ को ये प्रभावित करेंगे, डिस्टर्ब करेंगे, क्योंकि यहाँ राहु भी बैठे हैं। राहु और सूर्य एक साथ बैठेंगे तो वैवाहिक जीवन में उथल पुथल होने की भरपूर संभावना। इससे आपको बहुत सावधान रहना है, सचेत रहना है। दूसरा, आपके ऊपर, आपके दिमाग पर 14 अप्रैल से 15 मई के बीच में नकारात्मक विचार बहुत ज़्यादा हावी रहेंगे, जो कि आपके लिए अच्छी बात नहीं है, किसी के भी लिए अच्छी बात नहीं है। आज अगर हमारे माइंड में कोई नकारात्मक सोच चल रही है, नेगेटिव थॉट्स चल रहे हैं, तो वो सब वो हमारे ही लिए हानिकारक हैं सबसे पहले। और आपके साथ भी कुछ इसी प्रकार की तुला लगन राशि के जातकों के साथ ऐसी स्थिति 14 अप्रैल से 15 मई के बीच में बनने की पूरी पूरी संभावना है। तो नकारात्मक सोच को जहां तक हो सके निकालने की कोशिश करें। अगर नकारात्मक सोच रहेगी तो बातें और बिगड़ सकती हैं आपके जीवन में, और बातें और बिगड़ेंगी तो समस्याएं आपके लिए ही पैदा होंगी। उन समस्याओं को आपको ही झेलना होगा और फेस करना होगा। तो साथियों, जहाँ तक इनकम का प्रश्न है, इनकम भी आपकी प्रभावित रहेगी, इनकम आय में कमी रहेगी या रुकावट रहेगी या बाधा रहेगी। मित्रों के सहयोग में कमी रहेगी।
बड़े भाई बहनों के सहयोग में कमी रहेगी। और जो आपका व्यक्तित्व है, देखिए मैं बार बार बोल रहा हूं चर्चा के दौरान कि सूर्यदेव जो हैं वो मान सम्मान के कारक हैं, यश और ख्याति, नेम फेम। और जब उन्हीं की स्थिति कमज़ोर हो जाए तो व्यक्ति के जीवन में फिर वही चीज़ जो है जिसकी मैं बात कर रहा हूं कि नेम फेम, यश, ख्याति, मान सम्मान, फिर इसमें प्रतिष्ठा, इनमें कमी आती है। तो कोई आपके द्वारा ऐसा स्टेप ना ले लिया जाए तुला लगन राशि के जातकों के द्वारा कि कहीं आपके मान सम्मान में ना कमी आ जाए, इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा। आगे बात करेंगे जो वृश्चिक लगन राशि के जातक हैं, स्कॉर्पियो असेंडेंट बेस्ड जातक। आपके चार्ट में टेंथ हाउस के लॉर्ड हैं, कर्मेश मतलब आपके करियर के लॉर्ड हैं, और ये छठे भाव में जाएंगे और जब ये सिक्स हाउस में जाएंगे तो शत्रु जो हैं आपके आपके ऊपर हावी होने की कोशिश करेंगे। कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित अगर मामला चल रहा है तो वो और पेचीदा होगा, वहाँ पर भी और ज़्यादा वो चीज़ें आपको परेशान करेंगी और आप कानून के चक्करों में उलझने की ज़्यादा अधिक संभावना बन रही है आपकी। और जिसके साथ अगर आपकी कोई मुकदमेबाजी चल रही है, कोई इस तरीके की चीज़ें हैं, तो वो वो आपके ऊपर उनकी तरफ से आपको ज़्यादा टेंशन रहेगी और आपके करियर में भी आपके लिए काफ़ी समस्याएं बनने वाली हैं। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है साथियों, करियर को लेकर के भी बहुत आपको सबसे बड़ी चीज़ ये है कि पेशेंस से काम लेना है। और यहाँ पर मैं दूसरी बात कहूँगा कि अगर कोई कोर्ट कचहरी से संबंधित मामला जुड़ा हुआ है आपके साथ, तो फिर आपको करना ये है कि आप हो सके तो डेट एक्सटेंड करा लीजिए, जो भी कोर्ट में तारीख वगैरह है उस आगे की डेट ले लीजिए आप 15 मई के बाद, क्योंकि अगर 14 अप्रैल से 15 मई के बीच में ये डेट आपकी पड़ती है और आप जाते हैं, हाजिर होते हैं कोर्ट में डेट पे, तो ये तो मान के चलिए कि फिर जो वर्डिक्ट होगा वो आपके अगेंस्ट में ही जाने की पूरी पूरी संभावना है और उसी में ही आपके मान सम्मान में कमी होगी। तो जहाँ तक हो सके 15 मई के बाद की डेट लें, उसको एक्सटेंड कराएं, क्योंकि ये समय आपके लिए सही नहीं है। और अगर कोई लोन आदि लेने के लिए आप कोशिश कर रहे हैं पहले से, तो वो भी वहाँ पर भी आपको सक्सेस नहीं मिलने वाली। खर्चे अधिक होंगे आपके, और शत्रु पक्ष भी आपको थोड़ा सा आपके ऊपर हावी होने की कोशिश करेगा, चाहे आप कार्य क्षेत्र में हैं चाहे जहां पर भी हैं, और मान सम्मान में आपके कमी लग रही है पूरी तरह से। तो ये समय थोड़ा आपके लिए टफ पीरियड है, तो इसको बहुत पेशेंस के साथ आपको निकालने की आवश्यकता है। आगे धनु लगन राशि के जातकों के विषय में बात करेंगे। सेजिटेरियस असेंडेंट बेस के जो जातक हैं, देखिए आपके चार्ट में नवम भाव यानी नाइन्थ हाउस के लॉर्ड होकर के ये फिफ्थ हाउस में आ रहे हैं। सीधी सी बात है, जब ये यहाँ पर आएंगे तो देखिए जो स्टूडेंट्स हैं धनु लगन के, वो डबल माइंड भी होंगे। एक तरफ तो उनका दिल करेगा कि हम खूब पढ़ें, स्टडी करें दिल लगा करके, दूसरी तरफ सोचेंगे कि नहीं क्या करना है बाद में देख लेंगे। अब डिपेंड ये आपके ऊपर करेगा कि देखिए ग्रहों की स्थिति ऐसी है, एक ग्रह चाहेगा कि आप बहुत अच्छा पढ़ें, आपको अवार्ड मिले, ये मिले, वो मिले, बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें। दूसरा ग्रह कहेगा कि नहीं बिल्कुल नहीं पढ़ना आपने, मैंने तो आपका रिजल्ट का एकदम बिल्कुल जीरो पे ला के खड़ा करना है आपको। तो आप उन दोनों के बीच में हैं, डिसाइड आपको करना है कि मैंने करना क्या है। यहाँ पर मेरा आपको व्यक्तिगत सुझाव ये होगा आप स्टूडेंट्स को धनु लगन राशि के कि भाई पढ़ाई पर फोकस करना है और अपनी तरफ से पूरा देना है हंड्रेड परसेंट। रिजल्ट्स तो ऊपर वाले के हाथ है, भाई ये छोड़ दीजिए और खूब मेहनत करिए। हाँ, पढ़ाई में भी समस्याएं तो आएंगी क्योंकि ग्रहों की स्थिति इतनी विचित्र है, तो आप उन परेशानियों को भी परेशानियां ना समझते हुए किसी भी तरह अपनी पढ़ाई पर फोकस करें। संतान की ओर से भी माता पिता को काफ़ी तकलीफ, टेंशन, परेशानी मिलने की संभावना है। हालांकि संतान तो चाहेगी कि हम कुछ अच्छा करें और हमारी तरफ से कुछ बेटर से बेटर हम करके दें ताकि उसका अच्छा रिजल्ट्स मिल सके, लेकिन बीच बीच में कन्फ्यूज़न भी होगा कि क्या फ़ायदा है मेहनत करने का, जब इतनी मेहनत की तो तो रिजल्ट्स ये आए, तो इसलिए बेकार है, कोई फ़ायदा नहीं। तो यहाँ पर ऐसी ही स्थिति बनी हुई है कि एक ग्रह चाहेगा कि आप बहुत अच्छा करें, अच्छे रिजल्ट्स आपको मिलें, दूसरा ग्रह चाहेगा नहीं, ना तो करने देना ना रिजल्ट्स देना मैंने आपको पॉजिटिव, डिसाइड आपको करना है इस बीच में। तो ऐसी दुविधापूर्ण स्थिति ग्रहों के द्वारा बनी हुई है। साथ ही आपके जो मित्र हैं उन पर भी ट्रस्ट आप ना करें आंख बंद करके अपने मित्रों पर, उनकी तरफ से भी आपको धोखा मिल सकता है और आपकी आय में कमी, इनकम आपकी इफेक्टेड हो सकती है। बड़े भाई बहनों की ओर से भी सहयोग में, उनके प्यार में, आशीर्वाद में कमी का आपको अनुभव होगा।
तो इस प्रकार के हालात बन रहे हैं। और भाग्य में तो भाई देखिए, भाग्य का सपोर्ट तो निश्चित रूप से नहीं मिल पाएगा, जितना मिलना चाहिए था उसमें तो कमी रहेगी थोड़ी बहुत। तो भाग्य तो आप अपने पुरुषार्थ से बना सकते हैं, परिश्रम से बना सकते हैं। परिश्रम करें, मेहनत करें और साथ में जो हम अब रेमेडीज देंगे अंत में वो करें तो नैया पार हो जाएगी। आगे बात कर रहे हैं जो मकर लगन राशि के जातक हैं, कैप्रिकॉर्न असेंडेंट बेस्ड जो जातक हैं, आपके चार्ट में सूर्यदेव एट्थ हाउस के लॉर्ड हैं अष्टम भाव के, और चतुर्थ भाव में ये बैठ रहे हैं जाकर के। प्रिय साथियों, आपको बताना चाहेंगे प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई भी डील फाइनल नहीं करना, पहल तो होना ही नहीं, उसी में ही कुछ झंझट झगड़े पड़ जाएंगे, कोई ना कोई कारण ऐसा बन जाएगा कि डील पेंडिंग हो जाए आपकी, आगे चल ही ना पाए। लेकिन फिर भी अगर किसी कारण चल भी गई तो आप वो डील फाइनल अभी ना करें, ये समय आपके फेवर में नहीं है 14 अप्रैल से 15 मई के बीच का। प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई वाहन आदि भी ना बेचें, पहले ही सुख सुविधाओं का अभाव यहाँ पर दिख रहा है और कोई इस तरीके का स्टेप आप बिल्कुल ना लें जो आपके लिए ही परेशानी का कारण बन जाए। साथ ही आपके कार्य क्षेत्र में, वर्क स्फीयर में आपके काफ़ी चैलेंजिंग चैलेंजेज हैं, वो भी दिखाई दे रहे हैं साफ। तो वहाँ पर भी आपको थोड़ा संभल करके रहना है और अपने सीनियर्स के साथ बना करके रखिए, अपने कलीग्स के साथ भी बना करके रखिए, क्योंकि ये मान के चलें कि समय पूरी तरह से आपके फेवर में नहीं है। चीज़ों को आपको ही देखना है, संभल संभालना है, कैसे संभाल सकते हैं बेटर से बेटर तरीके से, वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि भाई सिचुएशन है, टफ है थोड़ा, अब उसको किस तरीके से फेस करना है, किस तरीके से हमको फेस करते हुए उसको आगे बढ़ना है, चीज़ों को पूरा करते हुए, सही करते हुए, चीज़ों को संवारते हुए, ये ही चीज़ आपके ऊपर पूरी तरह निर्भर करेगी। लेकिन हाँ, मैंने तो आपको इतना यहाँ पर बता दिया कि आपके लिए चैलेंजेस भी हैं, कार्य क्षेत्र में भी हैं, और जो दूसरी चीज़ें हैं, प्रॉपर्टी हो गया, वाहन हो गया, इन सब चीज़ों से भी आपको, और इसके अतिरिक्त वाहन वगैरह भी अगर आप चलाएं तो बहुत सावधानी पूर्वक चलाएं, चोट लगने का, दुर्घटना घटने का भी खतरा रहेगा, इस बात का भी ध्यान आपको रखना होगा। तो साथियों, बुजुर्गों का जो घर के बड़े हैं उनके प्यार और आशीर्वाद की कमी का भी अनुभव आप करेंगे।
तो इस बात का ध्यान रखिएगा। अब आगे बात करेंगे कुंभ लगन राशि के जो जातक हैं, जो एक्वेरियस असेंडेंट बेस्ड जातक हैं। आपके चार्ट में जो सूर्यदेव हैं सेवेंथ हाउस के लॉर्ड हैं और थर्ड हाउस में वो आएंगे। तो जब ये थर्ड हाउस में आएंगे साथियों, तो देखिए पहले से ही एक तो आपकी मैरिड लाइफ डिस्टर्ब है, काफ़ी डिस्टर्ब चल रही है। अभी भी वो ऐसा नहीं है कि भाई उसमें हालात कोई इम्प्रूवमेंट वाली कोई चीज़ मुझे नहीं दिखाई देती। वैवाहिक सुखों में कमी बनी हुई है और अभी इस दौरान भी बनी रहेगी जब तक सूर्यदेव mesh rashi में है, अभी बनी रहेगी ये कमी। तो आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ बहुत संभल करके रहिएगा, उनके साथ किसी प्रकार का भी आप मिसबिहेव ना करें, कोई अपनी वाणी का भी बहुत संभल करके इस्तेमाल करें। जो भी शब्द आप बोलते हैं सोच समझ करके बोलें, क्योंकि ग्रह नहीं चाहते कि आपकी मैरिड लाइफ सही चले ट्रैक पे, आप वैवाहिक सुखों का आनंद लें, ये ग्रह नहीं चाहते, उन्हें पसंद नहीं है। तो उनको तो पसंद नहीं है, लेकिन आप तो समझ रहे हैं ना, हम तो आपको गाइड कर रहे हैं ना। तो जब हम आपको एक चीज़ बता रहे हैं तो आपको उसको लेकर के चीज़ को समझना होगा, सचेत रहना होगा कि भाई ऐसा है, ठीक है, कोई बात नहीं, अब हम देखते हैं कि कैसे होती है प्रॉब्लम। तो आप अपना व्यवहार ठीक रखें लाइफ पार्टनर के साथ, उसको केयर करें उसकी, सब कुछ ठीक रहेगा। और उपाय हम देंगे आपको अभी अंत में, वो आप उपाय करें। और भाग्य का सहयोग पूरी तरह से आपको नहीं मिल, मतलब भाग्य के सहयोग में कमी रहेगी। साथ ही जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं स्टूडेंट्स, उनके लिए भी अपनी स्टडीज़ में समस्याएं खड़ी होंगी, या किसी कारणवश पढ़ाई कंटिन्यू ना हो पाए, उसकी वजह से रिजल्ट्स इफेक्टेड हो जाएं, या कोई भी कारण ऐसा बन जाए, तो पढ़ाई को लेकर के समस्याएं हैं हायर स्टडीज़ जो कर रहे हैं स्टूडेंट्स उनको। और अगर आप कोई छोटी मोटी यात्रा करते हैं तो वो भी कोई ज़्यादा विशेष आपके लिए कोई लाभकारी सिद्ध नहीं होगी। छोटे भाई बहनों का घर के जो हैं उनका भी सहयोग आपको नाम मात्र को ही मिलेगा, जितनी आप अपेक्षा करेंगे उतना नहीं। और यदि आप कोई पब्लिशर हैं, राइटर हैं या कोई नॉवेलिस्ट हैं, तो वहाँ पर भी आपको अभी सफलता प्राप्ति के योग नहीं है। 14 अप्रैल से 15 मई के बीच में आपके लिए भी थोड़ा सा ये एडवर्स सिचुएशन रहने वाली है। अंत में बात करेंगे जो मीन लगन राशि के जातक हैं, पाइसिस असेंडेंट बेस्ड जातक। आपके चार्ट में जो सूर्यदेव हैं वो छठे भाव के, षष्ठ भाव के, सिक्स हाउस के लॉर्ड हैं और ये सेकंड हाउस में बैठेंगे जाकर के।
तो जब ये सेकंड हाउस में बैठेंगे जाकर के, निश्चित रूप से वैसे तो सूर्य तो चाहेंगे कि आपकी धन की बचत हो, अच्छी मात्रा में हो, परिजनों के साथ आपके संबंध अच्छे बने, सूर्यदेव की तो कोशिश रहेगी, लेकिन राहु ऐसा नहीं होने देंगे। राहु कोई ना कोई आपसे कुछ ऐसा काम करवाएंगे कि ना तो आपके परिवार के साथ वो बनने देंगे, और क्योंकि सूर्य के शत्रु हैं, सूर्य जो चाहेंगे वो उसका उल्टा करेंगे, तो ना तो परिजनों के साथ आपका ये संबंध सही तरीके से चलने देंगे राहु सूर्य का जो संबंध होगा, राहु और सूर्य का आपसी संबंध, परिजनों के साथ आपके मतभेद पैदा करवाएंगे। आपकी जो अभी तक जो आपने अपने पैसे को सेव किया है, जमा किया है, जहाँ जहाँ भी जिस जिस तरीके से भी, वहाँ से भी पैसा आपको किसी ना किसी कारणवश कोई ना कोई कारण ऐसा बन जाएगा कि आपको पैसा निकालने की भाई ज़रूरत पड़ सकती है और पैसा आपको विड्रॉ करना पड़ सकता है। तो वहाँ पर भी मतलब धन के संचय में कमी हो गई, जो कि संचय किया हुआ धन है उसमें, और साथ ही घर के बड़े बुजुर्ग, उनके आशीर्वाद में कमी, और यहाँ तक भी हो सकता है कि कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी उनके जो घर के बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, आपको वो मिलती, लेकिन आपके व्यवहार या आपके बातों से या कुछ भी ऐसा कुछ होने से आप उससे वंचित तक भी हो सकते हैं। वो यानी कि आपके घर के बुजुर्ग वही प्रॉपर्टी जो आपको देने की मंशा रखते थे, इच्छा रखते थे, वो आप किसी दूसरे को दे सकते हैं। तो यहाँ पर हम आपको व्यक्तिगत तौर पर सुझाव देंगे कि बहुत अपनी वाणी को सोच समझ करके प्रयोग करें, क्योंकि आपको पता है कि ये समय आपके फेवर में नहीं है, और हम बता रहे हैं इस बात को बार बार कि समय आपका फेवर में नहीं है। सूर्यदेव की स्थिति बहुत कमज़ोर है और रिजल्ट्स भी आपको बता रहे हैं कि इस प्रकार के रिजल्ट्स आपके सामने आ, आने की पूरी पूरी संभावना बनती है। तो यहाँ पर आपकी समझदारी ये कहती है कि आप इन चीज़ों की ओर से पूरा सावधान रहें, सतर्क रहें और चीज़ों को बहुत ही टैक्टफुल तरीके से हैंडल करें, समझदारी के साथ। और सबसे बड़ी बात तो ये होती है पेशेंट, पेशेंस रखिए, धैर्य। कोई बोल भी रहा है तो उसको ओवर रिएक्ट ना करें। जब अपना समय ख़राब होता है तो उसको समय को पास करने की कोशिश करनी चाहिए। उस समय में हमें ज़्यादा कुछ इस तरीके के स्टेप जोश में आके नहीं लेने चाहिए जिससे हम अपना ही नुकसान कर लें। तो ये था प्रिय साथियों आपके लिए कि भाई, और देखिए शत्रु पक्ष भी आपको आपके ऊपर हावी होने की कोशिश करेगा। मैं आपको चलते चलते बताना चाहता हूँ मीन लगन राशि के जातकों को, यहाँ तक ज़रूरत पड़ सकती है आपको कि कोई कर्ज वगैरह पैसे का आप अपना ध्यान रखिए, खर्च पर नियंत्रण रखिए, अदरवाइज़ बजट बिगड़ सकता है, आपको कोई कहीं से कर्जा वर्जा लेने की भी ज़रूरत पड़ सकती है और कर्जा भी लेने के लिए जाएंगे तो कर्जा भी नहीं मिल पाएगा। ये वो समय है चौदह अप्रैल से पंद्रह मई के बीच का, तो प्लीज़ आप ज़रा थोड़ा सावधान रहिए। तो ये तो था मेष से लेकर मीन तक जो हमने अभी तक आपको वो रिजल्ट्स बताने की कोशिश की है जो सूर्यदेव के राशि परिवर्तन करने के उपरांत आप सभी बारह लगन राशि के जातकों को मिलने की संभावना है। उसमें हम स्वयं भी हैं, हम भी आते हैं। तो देखिए साथियों, अब ये तो हो गया, ये तो हुआ आपके लिए रिजल्ट्स जिनकी चर्चा हुई। अब हम आपको बताने जा रहे हैं वो रेमेडीज़ करना क्या है। जैसा मैंने चर्चा के आरंभ में कहा था कि 20 अप्रैल को सूर्य ग्रहण भी है और सूर्यदेव को ही लेकर के ये सारा चर्चा हो रहा है इस वीडियो में, क्योंकि सूर्यदेव की स्थिति बहुत दयनीय होने जा रही है, बहुत वो विक्टिमाइज होने जा रहे हैं, पीड़ित अवस्था में आ रहे हैं चौदह अप्रैल से पंद्रह मई के बीच। और इसी दौरान बीस अप्रैल को सूर्य ग्रहण भी है, उसके ऊपर हमारा वीडियो आ चुका है यूट्यूब पर, Facebook पर आप देख सकते हैं, वहाँ से भी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। तो हम आपसे इतना ही कहना चाहते हैं कि देखिए, क्योंकि सूर्य की स्थिति कमज़ोर है, मान सम्मान प्रतिष्ठा इन सब चीज़ों के ये कारक हैं, यश ख्याति देने वाले हैं ये, और जब वही कमज़ोर हो जाएगा तो हमारे जीवन में जो मान सम्मान मिल रहा है उसमें तो निश्चित रूप से कमी आएगी ना। तो उसको बरकरार रखने के लिए अब उपाय क्या करने हैं? उपाय यही करना है कि एक तो आप प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर सूर्यदेव को तांबे के कलश से जल देना बिल्कुल ना भूलें, और उसमें एक चुटकी आप वो भी डाल लें, रोली रोली डाल लें, कुमकुम जिसको कहते हैं, और हो सके तो लाल फूल भी डाल लें, और तब उसको आप करें। और उस समय करते करते ओम घृणी सूर्याय नमः कम से कम ग्यारह बार, नहीं तो एक सौ आठ बार इसका जप जरूर करें। पहला कार्य तो ये करें आप, सबसे पहला दिन के प्रारंभ से ही। और अगर आपके घर में आपके बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, आपके पिता हैं या पिता समान कोई व्यक्ति हैं बुजुर्ग, उनके प्रातः उठते ही पाँव जरूर छुएं, उनका आशीर्वाद लें। और तीसरा ये कि पूजा घर के, अपने घर में पूजा घर के सामने बैठ करके या तो आप सूर्य चालीसा का पाठ करें, उसके बाद सूर्यदेव की आरती करें, या आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, चाहे पाँच मिनट करें चाहे दस मिनट करें, या फिर सूर्यदेव के मंत्रों का उच्चारण एक माला, तीन माला या पांच माला वो करें आप प्रातःकाल। और वो मंत्र है ओम ह्राम ह्रीम ह्रौम सह सूर्याय नमः। एक मंत्र है ओम घृणी सूर्याय नमः, ये है मंत्र। और जहां तक सूर्य ग्रहण का सवाल है, या रविवार के दिन, रविवार के दिन अगर आपकी कुंडली में सूर्य की स्थिति काफ़ी कमजोर है साथियों पहले से ही, तो उन साथियों से हमारा ये कहना है कि आप रविवार के दिन गेहूं, जिसको कनक भी कहते हैं, ग्रेन, गेहूं का और गुड़ का जरूर दान करें। और तांबा भी दान कर सकते हैं आप। तीन चीज़ें हैं, गेहूं, गेहूं, गुड़ और तांबा, कॉपर। इन चीज़ों का आप दान करें। ये मैं दान तब कह रहा हूँ कि जब आप की कुंडली में सूर्य की स्थिति कमज़ोर हो पहले से ही, तब उनको ये काम करना है। इस पूरे महीने 14 अप्रैल से 15 मई के बीच प्रत्येक रविवार को दान करें। और जो सूर्य ग्रहण आ रहा है, सभी 12 लगन राशि के जातकों को जो हमने सूर्य ग्रहण के वीडियो में जो उपाय बताए हैं वो जरूर करें। देख लें आप वीडियो को, जो हमने उसमें उपाय दिए हैं वो करें आप सूर्य ग्रहण वाले दिन, तब आप जा कर के कहीं सही स्थिति में आ सकते हैं। तब आप जो भी दुष्परिणाम हैं उनसे बच सकते हैं या उनमें कमी आ सकती है। तो प्रिय साथियों, हमारा कार्य जो था आपको प्रॉपर गाइड करने का, आपका मार्गदर्शन करने का, वो हमने आपको इस वीडियो में करने का पूरा हमारा प्रयास रहा है। तो ये चर्चा सूर्यदेव को लेकर के जो हमने की है आपके साथ, उनके राशि परिवर्तन के उपरांत मिलने वाले परिणामों की संभावना जो उनकी बनती है अधिक, उनको लेकर के, तो ये चर्चा आपको अगर पसंद आई है तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। अधिक से अधिक मात्रा में आप इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इसका समय पर लाभ ले सकें। और इसके अतिरिक्त यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी वीडियोस हमारे एस्ट्रोलॉजी के ऊपर बनेंगे उन सभी की नोटिफिकेशन सर्वे सारे वीडियोस समय रहते आप तक सीधे पहुंच पाएँ, तो फिर आपको करना यह है कि जो बेल आइकन है उसको पुश करना है। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय।